नमस्कार, मैं हूं नंदिता कुडेशिया और आप देख रहे हैं D N P India. त्योहार के सीजन में बढ़ती महंगाई ने लोगों के किचन का बजट बिगाड़ दिया है। पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, सी एन जी, P N G की बढ़ती कीमतों के बाद अब सब्जियों की कीमत भी आसमान छू रही है। प्याज के दाम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं तो टमाटर के दाम अब शतक की ओर बढ़ रहे हैं। सरकार ने तमाम कोशिशें की हैं कि खाने पीने की चीजों के दाम काबू में रहें, बावजूद इसके ये दाम तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। दाल और प्रमुख तेल की औसत कीमत में पिछले एक महीने में कोई खास बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन प्याज और टमाटर के दाम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। देश में खुदरा बाजार में प्याज इस वक्त पचास से साठ रुपए प्रति किलो मिल रहा है, तो वहीं टमाटर के दाम करीब अस्सी से नब्बे रुपए प्रति किलो हो गए हैं। इसकी वजह आपको बताते हैं। दरअसल देश के कई राज्यों में सितंबर के अंत में भारी बारिश हुई है, जिसका बुरा असर सब्जियों पर पड़ा है। सब्जियों के बढ़ते दामों के पीछे एक बड़ा कारण पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतें भी हैं। पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ने से ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट बढ़ गई है और इस बढ़ोतरी का असर आपकी और हमारी जेब पर पड़ रहा है। अलग अलग राज्यों में प्याज का खुदरा दाम क्या है, आपको बताते हैं। दिल्ली में पचास से साठ रुपए प्रति किलो, मुंबई में पचास रुपए प्रति किलो, प्रयागराज में साठ रुपए, पटना में पैंतालीस रुपए प्रति किलो, लखनऊ में पचास और जयपुर में साठ रुपए प्रति किलो मिल रहा है प्याज। उपभोक्ता मामले के मंत्रालय द्वारा जिन राज्यों में टमाटर के दामों का जायजा लिया गया है, उन कुल एक सौ पचहत्तर राज्यों में से पचास राज्यों में टमाटर के दाम पचास रुपए से ज्यादा पता चले हैं। दिल्ली में अस्सी से नब्बे रुपए प्रति किलो बिक रहा है टमाटर, मुंबई में साठ रुपए, प्रयागराज में अस्सी, पटना में पचास, लखनऊ में साठ और जयपुर में अस्सी रुपए प्रति किलो बिक रहा है टमाटर। आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने महंगाई को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। अठारह अक्टूबर यानी सोमवार को उन्होंने एक ट्वीट कर सरकार के ऊपर तंज किया। ट्वीट में उन्होंने लिखा, पंद्रह लाख दो करोड़ नौकरी, दोगुनी आय और अच्छे दिनों की इस आभासी दौर में अपनी कार को हवाई जहाज समझ भक्ति रस में डूब महंगाई की पीड़ा सहते रहो। इससे पहले सत्रह अक्टूबर को भी उन्होंने एक ट्वीट किया था। इसमें उन्होंने लिखा, ए महंगाई, तुम डबल इंजन सरकार की क्या लगती हो? गैस, तेल, पेट्रोल, डीजल, सब्जी सब महंगा कर ये सरकार आम आदमी को बेशर्मों की तरह लूट रही है। कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र ये तीन मुख्य तौर से प्याज और टमाटर के उत्पादक राज्य हैं। कर्नाटक और महाराष्ट्र में बहुत ज्यादा बारिश होने की वजह से फसल बर्बाद हो गई, जिसकी वजह से आपूर्ति नहीं हो पा रही है। पैदावार कम हुई, इसीलिए थोक बाजार में इनकी कीमत बढ़ गई है और इसका असर खुदरा बाजार में सब्जियों की कीमत पर भी दिखने लगा है। इसके अलावा ईंधन के दाम, खासकर डीजल के बढ़े दामों का असर भी सब्जियों के दामों पर दिख रहा है।
डीजल के दाम बढ़ने से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गई है और इसीलिए भी ये सब्जियां महंगी हो रही हैं। तमाम राज्यों में सब्जियों के दाम बढ़ रहे हैं। अगर सिर्फ दिल्ली की बात करें तो ट्रांसपोर्टेशन पर जो खर्चा आता है सब्जियों के, उसमें ही अट्ठारह परसेंट की बढ़ोतरी हो गई है। इस महीने घरेलू गैस सिलेंडर के दाम भले ही ना बढ़े हों, लेकिन पिछले दस महीने में गैस के दामों में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को दिल्ली में चौदह दशमलव दो के जी का सिलेंडर छह सौ चौरानवे रुपये का मिल रहा था, जो अक्टूबर आते आते आठ सौ चौरासी रुपये पचास पैसे का हो गया। वहीं पिछले दस दिन में इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड ने भी सी एन जी और पी एन जी के दामों में दो बार इजाफा किया है। महंगाई की मार रसोई से लेकर सफर तक दिखाई दे रही है। लोगों की आमदनी तो वहीं ठहरी है, लेकिन ज़रूरी सामानों के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसकी वजह से आम आदमी के ऊपर महंगाई का बोझ पड़ता जा रहा है। खासकर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के दाम बहुत ज़्यादा महंगे हो गए हैं। सितंबर के आखिरी हफ्ते से सत्रह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक पेट्रोल सोलह और डीजल उन्नीस बार महंगा किया गया। इस अवधि में पेट्रोल छह रुपये पैंसठ पैसे और डीजल पाँच रुपये पचानवे पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ। नई वृद्धि के बाद देश की सभी राजधानियों में पेट्रोल सौ रुपये प्रति लीटर के पार चला गया है। डीजल भी कई राज्यों में सौ रुपये के ऊपर हो चुका है या फिर इसके करीब है। चार मई से सत्रह जुलाई के बीच भी इस प्रकार की वृद्धि के बाद पेट्रोल की कीमतें ग्यारह दशमलव चार चार और डीजल की कीमतें नौ दशमलव एक चार रुपए प्रति लीटर बढ़ गई थी। खाने पीने की चीजें लगातार महंगी हो रही हैं। पेट्रोल डीजल तो महंगा हो रहा है, सी एन जी पी एन जी भी महंगी हो रही है, यहाँ तक कि रसोई गैस भी महंगी हो रही है। लोग सरकार से यही सवाल कर रहे हैं कि आखिर इस बढ़ती महंगाई से उन्हें राहत कब मिलेगी, और यही मुद्दा अब दूसरी राजनीतिक पार्टियां भी उठाने लगी हैं। हमारी इस रिपोर्ट के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। साथ ही अब तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। नमस्कार।